Hello friends, welcome to TargetRBI YouTube channel. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आज एक सुबह ही एक नोटिफिकेशन मैंने न्यूज़पेपर में देखा। आ, ये ऑर्गेनाइजेशन आपको पता होगा, Bhartiya Reserve Bank Note Mudran Pvt Limited, ठीक है। तो ये एक होली ओन सब्सिडरी है रिजर्व बैंक की और उसकी आ, कुछ वैकेंसीज आई है Manager पोस्ट के लिए एंड Deputy Manager पोस्ट के लिए। तो ये जो वैकेंसीज है बहुत कम है, लेकिन थोड़ा सा एज यहाँ पर ज़्यादा है, मतलब आप जिनका एज ज़्यादा है लेकिन यहाँ पर एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। तो कम लोग इसमें एलिजिबल होंगे, लेकिन ये न्यूज़ उन तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अभी रिसेंटली 2021 में जो recruitment हुआ था वहाँ पे मेरा एक स्टूडेंट सेलेक्ट हुआ है, वो ये ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा था, तो उसका फ़ायदा उसको हुआ है। तो ये एक काफ़ी अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है as compare to private job, और कोई अगर गवर्नमेंट में IT department में काम कर रहा है तो उनके लिए ये अच्छा जॉब हो सकता है। तो हम आगे देखेंगे कि क्या-क्या इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशन है एंड क्या सिलेबस है। ये कंपनी का प्रोफाइल है और आपको पता है कि जो करेंसी प्रिंट होता है वो फोर प्लेसेस पे होता है इंडिया में। तो एक है मैसूर, सेकंड है सालबोनी, थर्ड जो है वो नासिक में होता है और फोर्थ जो होता है वो होता है देवास में। तो ये जो दो प्लेसेस है ये कंट्रोल करता है Bhartiya Reserve Bank, और नासिक में एंड देवास में जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का होली ओन सब्सिडरी है। तो अभी देखिए इसका जो मैनेजमेंट होता है, इसके जो हेड होते हैं वो Reserve Bank of India के डिप्टी गवर्नर होते हैं। अभी कौन है? रवि शंकर इसके हेड है। और सेकंड जो ऑर्गेनाइजेशन है वो करेंसी प्रिंट करता है, वो है S P M C I L, यानी कि security printing and minting corporation of India limited. इनके दो प्रेस है, एक नासिक में है, देवास में है। और बाकी जो मिंटिंग होता है, मिंटिंग यानी कि जहाँ पर कॉइन मिंट होते हैं वो मुंबई, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा है। तो ये वीडियो में ये दो थोड़ा डिटेल में बताने का पर्पज़ ये है कि कुछ इन्फॉर्मेशन आपको जीए के बारे में भी पता चलेगी, तो वो एग्जाम में भी यूजफुल हो सकता है। अभी देखिए ये है नोटिफिकेशन जो मैंने न्यूज़पेपर में देखा था सुबह टाइम्स ऑफ इंडिया में। तो यहाँ पर ये जो पोस्ट है इसके बारे में हम ज़्यादा नहीं देखेंगे क्योंकि ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे है, ईआरपी का पोस्ट है। और बाकी जो दूसरे पोस्ट है वो है Deputy Manager. जनरली यहाँ पे क्या है, असिस्टेंट का भी recruitment होता है जहाँ पर एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं होती है, असिस्टेंट Manager का भी होता है वहाँ पर एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन ये हायर लेवल का पोस्ट है Deputy Manager का, तो ये काफ़ी बड़ा पोस्ट है, सैलरी भी बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर एक्सपीरियंस चाहिए। तो जो लोगों ने कंप्यूटर इंजीनियरिंग में किया है, अभी हम आगे देखते हैं कि क्या एक्सपीरियंस चाहिए, उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है।
तो अभी देखिए ये है उसका क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन में चाहिए full time first class B B tech computer science, electronics and communication and IT. ये तीनों ब्रांच के स्टूडेंट्स यहाँ पर एलिजिबल होंगे। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन दिया है लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। And five years of relevant experience है, कंप्यूटर नेटवर्किंग है, साइबर सिक्योरिटी है, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी है। तो अगर आपका कोई फ्रेंड है तो आप उनको ये इन्फॉर्मेशन पास ऑन कर सकते हैं। और ये इसका एग्ज़ाम पैटर्न है, तो ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर के एग्ज़ाम से रीजनिंग है, इंग्लिश है, क्वांट है। और जो प्रोफेशनल नॉलेज होगा, प्रोफेशनल नॉलेज यानी कि जो इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी, साइबर सिक्योरिटी का जो सिलेबस होगा स्टैंडर्ड यूनिवर्सिटी का, वो इसके लिए सिलेबस होगा। उसके बाद फिर G D and P I हो सकता है। तो यहाँ पर जो जो लोग एलिजिबल है, बहुत कम लोग एलिजिबल होंगे क्योंकि एक्सपीरियंस पूछा है, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन बहुत ही अच्छा है, काफ़ी स्टेबिलिटी मिलेगी। जो लोगों को मैसूर या फिर वेस्ट बंगाल के आसपास रहने का प्लान है उनका, उनके लिए आप बता दीजिए। वैकेंसी कम है, कंपटीशन भी कम होगा, लेकिन अगर आप डिसाइड करेंगे तो डेफिनेटली आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो सकता है। Thanks for watching this video and मैं ऐसे ही रेगुलरली आपके लिए जो नए नए recruitment आते हैं उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दूंगा। Once again thanks and all the best for your studies and upcoming examinations.